मनिपूर की जो घटा कितना शर्म मिंदा करने वाला ये वीडियो सामने आया है और वहां के मुकमत्री क्या-क्या ब्यान दे रहे हैं और भी शर्म की बात है और इस बात पर एक बार ही ने जो बैंगलोरू में जो मीटिंग हुई हम 26 दलों की उसमें भी हम लोगों ने बएप्धानमंत्री अब टक खामोश थे अहीन दख रख भाली दे रहे हैं विपक्ष के tenants को अपने काम को नहीं किनुआ रहे अपनी बात नहीं बता रहे हैं ते राहूल गांदी जी मनिपूर जाते हैं लेकिन प्रदानमंतरी क्यों नहीं जाते है लेकिन जिम्मेवारी ज्यादा उनकी बंती सब्सक्राइब के लोग अगर राहूल गांदी जाते हैं वह चीजों को समझते हैं हालात में समाज में वहाँ संदेज देते हैं कि हिंसा नहीं होनी चाहिए तो पुरा देश तो देखी रहा है मनिपूर की लोग देखने क्या हो राप पूरा जल रहा है और आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं अगर वहाँ बीज़ेपी पार्टन पार्सल नहीं होता कोई और विपक्षी दलों का राज होता और उस राज में इतनी बड़ी अगर घटना हुई होती तो कौन को नजेंसि हमतीमी चीवेटी होती और जो घोदी मीडिया तो मनिपूर की घटना का को गोदी मीडिया ने दिखा लीविपक्ष की लोग एक जुट हो रहे हैं उसको ले करके प्तर तहले है जुटी खबर पहलाई जाती है फंटना जी नणा आज़ों कहरत कि कि भाक्या नाराजगिए म कि हम सब लोगों का लक्षी है कि देश के सन्विधान देश की लोकतंत्र को बचाने का काम करें विकास की बात नहीं होनी चाहिए मुद्धे की बात होनी चाहिए तो बिना वेरिफाई बिना कुछ किये वे कोई कुछ लेकि देता हुच्छी के पीछे सारे खबरे चलने लगती है तो उसलिए अब इससे बड़ी क्या बात हो सकती है देश का प्रधान मंत्री खामोश है भारत सरकार चुप है और सुप्रीम कोट को हस्ता चेप करना पड़ता है राहूल गांदी जी को जाना पड़ता है क्या इसी दिन के लिए अच्छे दिन आएंगे मनिपूर्देश में हैं कि नहीं है यह अच्छे दिन है मोधी जी बताना पड़ेगा ना व